Hello students, welcome to PhyCheMa Classes in collaboration with City Model College. आज हम लोग क्लास नाइन्थ में जो चैप्टर सेकंड है मोशन इन वन डायमेंशन, उसमें हम लोगों ने लास्ट टर्न पर काइनेटिक इक्वेशंस डेवलप करी थी, उनको ड्राइव किया था। आज उसी पर हम लोग कुछ numericals करेंगे। तो ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं जो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, the correct equation of motion is. तो कौन-कौन सी इक्वेशन ऑफ मोशन हम लोगों ने डिस्कस की थी लास्ट टर्न पे। तो पहली इक्वेशन थी v is equal to u plus a t, दूसरी इक्वेशन थी आपकी s is equal to u t plus half a t square, तीसरी इक्वेशन थी v square is equal to u square plus two a s, और एक इक्वेशन आप देख सकते हैं कि s is equal to था average velocity, average velocity into time. और एवरेज वेलोसिटी को कैसे निकालते हैं, initial velocity plus final velocity upon two, ये एवरेज वेलोसिटी हो गई, इनटू टाइम टी। तो इस तरह से आपके इतनी इक्वेशंस हम ने डेवलप की थी लास्ट टर्न पे, और इन्हीं को लेकर हमको अब सवाल भी करने हैं। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, तो पहली इक्वेशन हमारी ऐसी कोई इक्वेशन नहीं जो पहली इक्वेशन से मैच कर रही हो, सेकंड इक्वेशन भी कोई ऐसी नहीं है, थर्ड इक्वेशन में सब कुछ है लेकिन यहाँ स्क्वायर नहीं है। जो आपकी फोर्थ इक्वेशन है वो आपकी पूरी की पूरी मैच कर रही है v is equal to u plus a t से, इसीलिए आपका डी आंसर हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन करते हैं। तो ये फर्स्ट पार्ट तो हो गया, अब सेकंड पार्ट को देखते हैं। A car starting from rest, तो रेस्ट से स्टार्ट कर रही है, इसका मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। एक्सेलरेट्स यूनिफॉर्मली, यहाँ पर कोई ना कोई एक्सेलरेशन है लेकिन वो दिया नहीं गया है, तो क्वेश्चन मार्क आप कर सकते हैं। To acquire a speed of 20 kilometre per hour, यानी वेलोसिटी जो गेन कर ली वो हो गई आपकी 20 kilometre per hour in 30 minute. तो टाइम दिया हुआ है आपका 30 मिनट। अब देखिए एक चीज, यहाँ जो वेलोसिटी दी है वो किलोमीटर पर आवर में दी है, यानी यहाँ पर जो टाइम है वो आवर में है और यहाँ पर जो टाइम है वो आपका मिनट में है। तो इसको तुरंत आप आवर में कन्वर्ट कर लीजिए। कोई भी न्यूमेरिकल आप करेंगे तो हमेशा ये ध्यान रखेंगे सारे जो यूनिट्स होंगे वो सभी एक ही यू-, अ, सिस्टम के होने चाहिए। कौन-कौन से सिस्टम है, यानी यदि आपका एम के एस सिस्टम है, लेंथ आपकी मीटर में है, मास किलोग्राम में है, टाइम सेकंड में है, तो जितनी भी क्वांटिटीज होंगी वो सबकी यूनिट इसी से मिलती जुलती होंगी। या फिर आपने सीजीएस सिस्टम का यूज़ किया गया है, आपकी लेंथ सेंटीमीटर में है, मास किलोग्राम में है, टाइम सेकंड में है, तो जितनी भी यूनिट्स होंगी वो सब उसी एक ही सिस्टम में होंगी। जैसे कि यहाँ पर एक किलोमीटर आर दिया हुआ है और यहाँ पर जो टाइम दिया वो मिनट में दिया है, तो इसको आप तुरंत यहाँ पर चेंज कर लें। थर्टी मिनट को यदि आप आर में कन्वर्ट करेंगे तो वन बाई टू are हो जाएगा। एक वन आवर में कितने मिनट होते हैं? सिक्सटी, तो थर्टी मिनट का मतलब हो गया वन बाई टू are. अब आगे देखें क्या देखा, the distance travelled by the car in this time interval, यानी डिस्टेंस आपसे पूछा हुआ है। तो अब आपको देखना है जो आपको फॉर्मूले पता है उन्हीं में से आपको इसको चेक करना है। तो पहला फॉर्मूला तो v is equal to U plus A T है, यहाँ तो डिस्प्लेसमेंट कहीं है ही नहीं। जो सेकंड फार्मूला है इसमें डिस्प्लेसमेंट है, जो थर्ड फार्मूला है इसमें भी डिस्प्लेसमेंट है, और ये जो फोर्थ फार्मूला है इसमें भी डिस्प्लेसमेंट है। अब आपको इन तीन इक्वेशन में से कौन सी इक्वेशन यूज करनी है इसको चेक करना है। तो हम उस इक्वेशन को यूज करेंगे जिसमें बाकी की सारी चीजें दे रखी होंगी। यदि हम इस इक्वेशन की बात करें तो इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है, हाँ दे रखी है, u is equal to zero. Time दे रखा है, हाँ दे रखा है, हाफ आवर, ये टाइम भी दे रखा है। एक्सेलरेशन दे रखा है, नहीं, नहीं दे रखा है, तो एक्सेलरेशन हमारा यहाँ पर नहीं दे रखा है, तो चलिए इसको हम यूज नहीं कर रहे हैं अभी। अब सेकंड फॉर्मूला देखिए, फाइनल वेलोसिटी दे रखी है, हाँ दे रखी है फाइनल वेलोसिटी आपकी twenty metre, twenty kilometre per hour. Initial velocity u दे रखी है, हाँ दे रखी है। डिस्प्लेसमेंट निकालना है, हाँ यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट है, इस क्वेश्चन यूज कर सकते हैं। फिर और क्या चीज है, एक्सेलरेशन है, तो एक्सेलरेशन दे रखा है, नहीं दे रखा है, इसका मतलब इस वाली इक्वेशन का भी यूज नहीं करेंगे। अब डिस्प्लेसमेंट के लिए कौन सी इक्वेशन बच रही है, अब आपकी ये इक्वेशन बच रही है। क्या डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या है, इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी का सम क्या दे रखा है, initial final velocity, initial velocity zero, final velocity twenty, time दे रखा है, हाँ भाई टाइम दे रखा है, तो फिर हम लोग इस फॉर्म, इस इक्वेशन का यूज कर रहे हैं क्योंकि इसमें सारी चीजें हमको पता है। तो S is equal to हो गया v plus u by two into T. तो वेलोसिटी हो गई आपकी 20 किलोमीटर पर आवर, जो u है वो तो जीरो हो गई अपॉन टू, और टाइम कितना दिया है वन बाई टू are. तो ट्वेंटी बाई टू कितना हो गया, टेन किलोमीटर पर आवर, और ये आपका क्या है वन बाई टू are. तो आर से तो आर कैंसिल हो गया, टू से टेन कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया फाइव किलोमीटर। तो इस तरह से आपका सेकंड का जो आंसर आ गया वो फाइव किलोमीटर आ गया। तो जब भी कोई सवाल करेंगे, कोई न्यूमेरिकल करेंगे, हम तुरंत हमारे पास जितने भी फॉर्मूले होते होंगे उनको या तो हम साइड में लिख लेंगे या फिर हम उनको ध्यान में अपने रखेंगे और फिर देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हमको दे रखी गई हैं और क्या चीज़ें हमसे पूछी गई हैं। ओके, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पर अब एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, a body start from rest. अब रेस्ट से स्टार्ट हो रही है, इसका मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, with a uniform acceleration 2 metre per second square. तो एक्सेलरेशन दे रखा गया है 2 metre per second square. Find the distance covered by the body in 2 second. Distance पूछा गया है और टाइम दे रखा गया है 2 सेकेंड। तो फिर से हम देखेंगे हमें निकालना क्या है, डिस्प्लेसमेंट। तो कौन कौन से फॉर्मूले हैं डिस्प्लेसमेंट के, तो हमको पता है v square is equal to U square plus two A S है। और कौन सा है, S is equal to U T plus half A T square है। और कौन सा है, S is equal to V plus U by two into time. अब इन तीनों फॉर्मूलों में डिस्प्लेसमेंट आता है, तो हम देख लेंगे कौन से फॉर्मूले में सारी चीजें हमको पता है सिवाय एस के। तो आप देखिए, यदि पहले फॉर्मूले को यूज करें तो फाइनल वेलोसिटी नहीं पता, इसको यूज नहीं करेंगे। इस वाले फॉर्मूले को देखें, इनिशियल वेलोसिटी पता है, पता है, टाइम पता है, पता है, 2 सेकंड दिया हुआ है, एक्सेलरेशन गिवन है, यस गिवन है, और टाइम गिवन है, गिवन, इसमें सब कुछ दिया है और आपको एस निकालना, तो फिर इसी फॉर्मूले का यूज हम लोग कर लेंगे। तो S is equal to U T plus half A T square. Values को पुट करें, यू कितना दिया हुआ है, यू आपका 0, टाइम कितना दिया है 2, प्लस हाफ एक्सेलरेशन कितना दिया हुआ है 2, टाइम कितना दिया हुआ है 2। वैल्यूज को पुट कर लें, ये पोर्शन तो 0 हो गया, 2 से 2 कैंसिल हो गया और ये 2 आ गया सिंपली। तो एस कितना आ गया आपका, एस आ गया आपका 2 मीटर। तो इस तरह से हमने फर्स्ट क्वेश्चन को कर लिया यहाँ पर, ठीक है। आ, यहाँ पर एक मिस्टेक हो रही है मेरे ख्याल से कि टी स्क्वायर है, तो ये आपको टाइम का स्क्वायर करना पड़ेगा, तो टू इंटू टू हो जाएगा, तो ये आपका 4 मीटर हो जाएगा, 4 मीटर। तो एस इज इक्वल टू हो गया 4 मीटर। तो देखिए यहाँ पर भी फिर से हमने ध्यान दिया चीज़ों का, सारे फॉर्मूले लिख लिए, कौन सा फॉर्मूला हमारे लिए यूजफुल है उसको हमने चेक कर लिया। एक बात का ध्यान रखना है कि सारी जो यूनिट हों वो सब एक ही सिस्टम में हों। जैसे यहाँ एक्सेलरेशन में जो यूनिट था मीटर पर सेकेंड स्क्वायर था, जो टाइम था वो भी सेकेंड में दिया गया था। तो इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, second question. A body starts with an initial velocity 10 metre per second. तो इसका मतलब यू दिया हुआ है आपको 10 मीटर पर सेकेंड।
एक्सेलरेशन दिया हुआ है ए कितना? Five metre per second square. Find the distance S आपको निकालना है, कवर्ड इन फाइव सेकेंड, तो t is equal to five second. तो फिर से हमारा फॉर्मूला यूज होगा S is equal to U T plus half A T square. क्यों? क्योंकि इसकी सारी चीजें हमको पता है, यू भी पता है, ए भी पता है और टाइम भी हमको पता है। तो s is equal to क्या हो जाएगा, u का मतलब तो टेन मीटर पर सेकेंड, टाइम का मतलब five second plus half acceleration का मतलब हो गया five metre per second square into T square, तो फाइव सेकेंड का स्क्वायर। अब सॉल्व करिए, देखिए सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, टेन फाइव फिफ्टी मीटर हो गया, plus one by two into five metre per second square, और इसको ओपन किया कि आपने तो ये ट्वेंटी फाइव सेकेंड स्क्वायर जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और सेकेंड का स्क्वायर सेकेंड स्क्वायर। अब ये सेकेंड स्क्वायर से सेकेंड स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो फिफ्टी मीटर प्लस ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ट्वेंटी फाइव हो गया, मीटर ऑलरेडी था, अपॉन टू, तो ये आप, आपका हो गया फिफ्टी मीटर, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा sixty two point five, two six twelve और फाइव को डिवाइड करेंगे तो two point five, sixty two point five हो गया आपका। और इसको मीटर, इसको ऐड कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one, two, one one two point five metre. इस तरह से आपना डिस्टेंस यहाँ से निकाल ली। ओके, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, third question, a vehicle is accelerating on a straight road, यानी एक्सेलरेशन यहाँ पर कुछ है पता नहीं है, लिख लिया। Its velocity at any instant is thirty kilometre per hour, किसी समय इसकी वेलोसिटी कितनी है, thirty kilometre per hour. After two second, after two second यानी t is equal to two second, it is thirty three point six kilometre hour, यानी अब जो वेलोसिटी हो गई है वो कितनी हो गई है, thirty three point six kilometre per hour. तो इसको वेलोसिटी इनिशियल कह देंगे, we one कह दें या तो इसको, और इसको हमने we to कह दिया। It is, फिर कह रहा and after further two second it is thirty seven point two kilometre, यानी इसके बाद फिर से टू सेकेंड और जब मूव करता है तो फिर एक नई वेलोसिटी हो जाती है thirty seven point two kilometre per hour. तो ये थर्ड वेलोसिटी हो गई we three. कह रहा find the acceleration of vehicle in metre per second square, is the acceleration uniform. तो देखिए यहाँ पर मोशन के दो पार्ट हैं, पहले पहले टू सेकेंड्स में चलता है तो पहले वेलोसिटी होती है आपकी थर्टी और फिर वेलोसिटी हो जाती है थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स। उसके बाद फिर दो सेकंड चलता है तो पहले वेलोसिटी थी थर्टी पॉइंट सिक्स और अब वेलोसिटी हो जाती है थर्टी सेवन पॉइंट टू। तो इस तरह से मोशन के दो पार्ट हो गए। इसलिए पहले पार्ट का टू सेकेंड उस समय एक्सेलरेशन क्या है और फिर दूसरे पार्ट का टू सेकेंड उस समय एक्सेलरेशन क्या है। दो बार टू सेकेंड हमने दिए गए हैं। तो इन फ़र्स्ट पार्ट क्या हो जाएगा? इन फ़र्स्ट टू सेकेंड, जो पहला वाला टू सेकेंड है तो वहाँ पर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है a is equal to v minus u upon t. तो v आपको कितना दे रखा है? थर्टी किलोमीटर पर आवर और टाइम कितना दे रखा है? टू सेकेंड। अब देखिए यहाँ पर जो टाइम दिया है वो सेकेंड में दिया है, जबकि वेलोसिटी दे रखी है किलोमीटर पर आवर में। तो इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो पहले हम क्या करते हैं, वेलोसिटी को कन्वर्ट कर लेते हैं। तो हमको पता है कि जब भी कोई वेलोसिटी किलोमीटर पर आवर में दी हो और उसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना हो तो हम क्या करते हैं, किलोमीटर पर आवर वाली स्पीड में फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जब वो, जब भी आपकी स्पीड या वेलोसिटी किलोमीटर आवर में दी गई होगी तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करने पर वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाती है। तो हम यहाँ पर पहले करते हैं, पहले तो वेलोसिटीज को कन्वर्ट कर लें। तो वेलोसिटी 30 किलोमीटर पर आवर है, इसमें फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई करें तो ये बन जाएगी मीटर पर सेकेंड में। तो सॉल्व करें इसको तो सिक्स फाइव जा थर्टी और सिक्स थ्री जा एटीन, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव बाई थ्री और ये बन गई मीटर पर सेकेंड। तो ये तो we one हो गया। ऐसे ही we to निकाल लें तो we to क्या हो जाएगा आपका thirty three point six kilometre per hour है, इसमें भी फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करें, सॉल्व करें इसको देखें तो ये हो जाएगा आपका सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फाइव जा थर्टी और सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो ये five point six into five, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी, जीरो थ्री कैरी हो गया, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव और three twenty eight, twenty eight by three metre per second. अब इसी तरह से we three को भी लिख लें यहाँ पर हम लोग। We three कितना है, thirty seven point two kilometre per hour, इसमें भी हम फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दें तो फिर से डिवाइड करें, देखिए कितनी बार जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा थर्टी सिक्स, वन, वन रिमेनिंग बचा और वन पॉइंट टू, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो अब इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो फाइव टू जा टेन, तो zero one carry, five six जा थर्टी और वन थर्टी वन तो ये थर्टी वन मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से जो वेलोसिटीज हमको दे रखी थी किलोमीटर पर आवर में, पहले तो हमने इन काम किया कि उनको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लिया। और ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि जो हमको टाइम दे रखा है वो सेकेंड में दे रखा है, इसलिए वेलोसिटीज में भी हमारा टाइम सेकेंड्स में होना चाहिए। तो एक तो ये बात हो गई। तो हम यहाँ पर इस तरह से इसको हमको ध्यान में रखना है कि वेलोसिटीज हमारी क्या आई हैं। तो वेलोसिटीज आप ध्यान रखिए कि v1 आपकी आ गई है 25 बाई थ्री, we to आ गई आपकी 28 बाई थ्री और v3 आ गई है आपकी 31.0। अब हम क्या करेंगे, इसको रब करते हैं और एक्सेलरेशन निकालते हैं, नेक्स्ट पार्ट को यूज करते हैं। तो इसको रब कर दिया। तो अब फिर से हम क्या करेंगे, जो पहला वाला टू सेकेंड था उस तो उसका एक्सेलरेशन निकालेंगे। तो A for first two second, first two second, acceleration for first two second. तो क्या फॉर्मूला होता है एक्सेलरेशन का, v minus u upon two, यानी फाइनल वेलोसिटी। तो यहाँ पर देखें तो v1 हमारी कितनी आई थी 30 किलोमीटर पर आवर, वो 25 बाई थ्री आई थी। टू सेकेंड में वो v2 में कन्वर्ट हो गई कितनी, 28 बाई थ्री में। फिर अगले टू सेकेंड में वो किसमें कन्वर्ट हो गई, 31 पॉइंट we three बन गई और we three हो गई thirty point zero metre per second. तो जो पहला ए टू निकालेंगे, पहला एक्सेलरेशन निकालेंगे फर्स्ट टू सेकेंड में, तो A is equal to final velocity यानी we to और इनिशियल वेलोसिटी मतलब we one. ये इस वाले पोर्शन के लिए ये फाइनल वेलोसिटी हुई और ये आपकी इनिशियल वेलोसिटी हुई। तो पुट कर दें हम लोग वैल्यू, तो we to तो है ट्वेंटी एट बाई थ्री और इनिशियल वेलोसिटी we one थी twenty five by three upon two. इसको सिंप्लीफाई करें तो ट्वेंटी एट में ट्वेंटी फाइव जाएगा, three by three upon two, तो ये वन बाई टू, तो one by two metre per second square ये पहला एक्सेलरेशन आ गया। अब सेकेंड पार्ट को सॉल्व करें कि जो नेक्स्ट टू सेकेंड है, जो नेक्स्ट टू सेकेंड है उसमें वेलोसिटी में जो चेंज हो रहा है उसकी वजह से नेक्स्ट टू सेकेंड में एक्सेलरेशन क्या हुआ, तो acceleration for next two second. तो फिर से फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल, तो यहाँ पर फाइनल कौन सी है, we three, ये we three final हो गई और ये आपकी इनिशियल हो जाएगी इस टाइम के लिए। तो V three minus V two upon time, तो टाइम यहाँ पर फिर से टू सेकेंड है। तो वैल्यूज पुट कर दें तो we three की जगह क्या रखेंगे, we three की जगह थर्टी वन लिखेंगे, we to की जगह ट्वेंटी एट बाई थ्री लिखेंगे अपॉन टू। तो अब आप इसको सॉल्व कर लें तो सॉल्व करते हैं तो कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई है। थर्टी वन आ रहा है। थर्टी वन कुछ ज़्यादा चेंज है, इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा पिछले क्या था। थर्टी सेवन पॉइंट टू था। तो थर्टी सेवन पॉइंट टू को हमने फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई किया तो अपॉन थ्री भी आएगा यहाँ पर, है ना? और ये मल्टीप्लाई होकर थर्टी वन आ रहा था। तो ये थर्टी वन बाई थ्री है एक्चुअली में। पीछे हम लोगों ने कैलकुलेशन में ध्यान नहीं दिया कि ये थ्री यहाँ पर अपॉन में आ रहा होगा, उसको नहीं लिखा। तो जो फाइनल वेलोसिटी we three है, वो आपकी थर्टी थ्री अपॉन थ्री है। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो thirty one minus twenty eight ये थ्री बाई थ्री ये भी आ गया अपॉन टू। तो ये फिर से one by two metre per second square आ गया। तो एक्सेलरेशन पहली बार भी one by two metre per second square है और दूसरे बार भी one by two metre per second square है। इसका मतलब एक्सेलरेशन है आपका zero point five metre per second square और एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है तो यस एक्सेलरेशन is uniform क्योंकि दोनों बार एक्सेलरेशन वही आया है। ठीक है तो इस क्वेश्चन को कर लिया। हम लोगों ने कैलकुलेशन में ये गड़बड़ कर दी थी कि 37.2 किलोमीटर पर आवर को जब कन्वर्ट कर रहे थे हम लोग 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके और 6 से हमने डिवाइड किया था तो ये 6.2 और ये 3 आया था। 6.2 point two into five करके 31 तो आ गया, लेकिन जो डिनोमिनेटर का 3 था वो हम लोग लास्ट टाइम में लिखना भूल गए थे। तो आपने यहाँ पर सही कर लिया 30 by thirty one by three कर लिया और उसको पुट कर दिया और हमारा आंसर आ गया। तो ये हमारा थर्ड क्वेश्चन हो गया। ओके तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a body initially at rest यानी इनिशियल वेलोसिटी you दे रखी है zero. Start moving with a constant acceleration यानी एक्सेलरेशन दे रखा है two metre per second square. Calculate करना है the velocity acquired यानी वेलोसिटी निकालनी है v, the distance travelled s निकालना है इन फाइव सेकेंड यानी टाइम दिया हुआ है आपको फाइव सेकेंड। तो आप देखते हैं पहला क्वेश्चन तो हमारा वेलोसिटी निकालने का है। तो वेलोसिटी निकालने के कौन कौन से फॉर्मूले हैं? V is equal to U plus A T का फॉर्मूला है, v square is equal to U square plus two A S का फॉर्मूला है। इन दोनों में ही वेलोसिटी आती है आपकी। और एक और है आपका s is equal to U T plus half A T square, और एक फॉर्मूला है आपका s is equal to V plus U by two into time. अब वेलोसिटी निकालनी है तो वेलोसिटी कौन सी है? ये इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है, ये फाइनल वेलोसिटी है यानी आफ्टर सम टाइम की वेलोसिटी है। तो यहाँ पर देखिए इसमें आफ्टर सम टाइम की वेलोसिटी v है इस वाले में आफ्टर सम टाइम की वेलोसिटी v है और इस वाले में आफ्टर सम टाइम की वेलोसिटी v है, यानी इन तीन फॉर्मूलों में से कोई फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो पहले फॉर्मूले को चेक करें कि v तो निकालना है, ओके, u पता है, यस हमको पता है u is equal to zero, acceleration given है, यस एक्सेलरेशन गिवन है two metre per second square, time given है, यस गिवन है, टाइम t is five second. तो पहला ही जो फॉर्मूला था वही हमारा यहाँ पर यूज हो जाएगा, v is equal to u plus A T. तो u तो हो गया जीरो, एक्सेलरेशन हो गया आपका two metre per second square और t time दिया हुआ है फाइव सेकेंड। सेकेंड से स्क्वायर कैंसिल हो गया तो हो गया two metre per second into five, तो फाइव टू ज़ा टेन मीटर पर सेकेंड। तो ये तो आपका वेलोसिटी आ गया, फर्स्ट पार्ट आपका सॉल्व हो गया। फिर नेक्स्ट क्या कह रहा है आपका, the distance travelled in five second, यानी एस निकालने को कह रहा है। तो अब एस देखिए कौन कौन से फॉर्मूले में है, एस यहाँ पर है, एस यहाँ पर है और एस यहाँ पर है। इन तीनों ही फॉर्मूलों में एस है। अब आपको देखना है कि इन तीनों ही फॉर्मूलों में से कौन किस फॉर्मूले में सारी चीजें हमको पता है एस को छोड़ के। तो यदि हम पहला वाला देखें तो v square is equal to U square plus two S, final velocity पता है, अभी भी पता करिए। इनिशियल वेलोसिटी पता है, हाँ ऑलरेडी दे रखी है, u is equal to zero. Acceleration given है, हाँ एक्सेलरेशन गिवन है, एस निकालना है, यानी इसका भी यूज कर सकते हैं हम लोग। इस वाले को देखें, एस निकालना है, इनिशियल वेलोसिटी दी है, दी है, टाइम दिया है, दिया है, एक्सेलरेशन दिया है, दिया है, टाइम दिया है, दिया है, यानी इसका भी यूज कर सकते हैं। इस वाले को देखें, फाइनल वेलोसिटी गिवन है, यस गिवन है, इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, गिवन है, टाइम गिवन है, गिवन है, इसका भी यूज कर सकते हैं। यानी यहाँ पर इन तीनों में से कोई भी फॉर्मूला आप यूज कर लें आपको एस निकल आएगा। अब आपकी चॉइस है कौन सा फॉर्मूला यहाँ यूज करते हैं, हम तो चलो इसको यूज कर रहे हैं। तो S is equal to V plus U by two into T. तो v तो हो गया आपका टेन मीटर पर सेकेंड, u हो गया जीरो अपॉन टू और टाइम हो गया आपका फाइव। तो सॉल्व कर लीजिए ten by two into five यानी फाइव इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव मीटर। ऐसा आपका आ गया ट्वेंटी फाइव मीटर। ठीक है, अब आप लोग क्या करिएगा, आप इस वाले फॉर्मूले का यूज करिएगा और फिर इस वाले फॉर्मूले का यूज करिएगा, तीनों फॉर्मूले का आप यूज करेंगे तो भी आपका आंसर यही ट्वेंटी फाइव ही आएगा। ओके, तो इस तरीके से आ, आपने आंसर को देख लिया जो आपका ट्वेंटी फाइव मीटर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A bullet initially moving with a velocity 20 metre per second, यानी इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है 20 metre per second, strikes a target and comes to rest, यानी फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई, zero, comes to rest, rest का मतलब वो अब रुक गई है, रुक गई मतलब वेलोसिटी उसकी जीरो हो गई है। After penetrating a distance 10 centimetre in the target, यानी कितना डिस्टेंस वो ट्रेवल की उसने, 10 सेंटीमीटर की है। Calculate the retardation caused by the target, यानी आपको एक्सेलरेशन निकालना है कितना है, तो रिटार्डेशन है इसका मतलब यहाँ पर नेगेटिव एक्सेलरेशन होगा। तो अब देखिए कौन कौन से फॉर्मूले हमको पता है जिसमें एक्सेलरेशन आता है, तो v is equal to U plus A T, इसमें एक्सेलरेशन आता है। V square is equal to U square plus two A S, इसमें भी एक्सेलरेशन आता है। S is equal to U T plus half A T square, इसमें भी एक्सेलरेशन आता है। यानी इन तीनों ही इक्वेशंस में आपका एक्सेलरेशन आता है। अब यूज कौन सी करेंगे, तो यूज तो हम वही करेंगे जिसमें कि हमको एक्सेलरेशन को छोड़कर बाकी सारी चीजें गिवन होंगी या हमको पता होंगी। तो यदि हम पहला देखें तो v final velocity पता है, यस पता है। इनिशियल वेलोसिटी u given है, यस गिवन है। टाइम गिवन है, नहीं भाई टाइम तो कहीं नहीं गिवन है, तो इस फॉर्मूले को भी हम छोड़ देते हैं। अब आ जाते हैं इस फॉर्मूले को, वेलोसिटी फाइनल गिवन है, यस गिवन है, जीरो है। इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, यस गिवन है, 20 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, 20 मीटर पर सेकंड है। एक्सेलरेशन गिवन है, यही तो पूछा है हमसे। डिस्प्लेसमेंट गिवन है, यस गिवन है, तो इस फॉर्मूले का हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इस फॉर्मूले को देखें तो यहाँ पर टाइम दिया हुआ है, तो टाइम हमको दिया नहीं है, तो इस फॉर्मूले का भी यूज नहीं कर सकते। तो फाइनली हमारे पास ये वाला फॉर्मूला बचा जिसका हम यूज कर सकते हैं, तो इसको लिख लेते हैं v square is equal to U square plus two A S. V का मतलब है फाइनल वेलोसिटी जो कि जीरो हो गई है, यू का मतलब है इनिशियल वेलोसिटी जो कि 20 मीटर पर सेकेंड है, तो 20 metre per second square plus two acceleration, यही तो हमको निकालना है, इनटू डिस्प्लेसमेंट, वो कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए एक चीज, आपको जो वेलोसिटी दे रखी है वो मीटर पर सेकेंड में दे रखी है, जबकि जो डिस्प्लेसमेंट दे रखा है वो सेंटीमीटर में दे रखा है। तो तुरंत इसको हमको चेंज करना पड़ेगा मीटर में। तो सेंटीमीटर को जब मीटर में चेंज करना होता है तो 100 से डिवाइड करते हैं तो ये मीटर बन जाता है। तो अब ये बन गया आपका 0.1 मीटर। तो यहाँ पे 10 बाई हंड्रेड आप लिख लेंगे, यानी 10 बाई हंड्रेड वन बाई टेन। तो देखिए जीरो का स्क्वायर तो जीरो हो गया, ये 20 मीटर पर सेकंड स्क्वायर तो 400 मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर हो गया।
ये टू, ये ए और ये आपका वन बाई टेन। अब हमको तो एक्सेलेरेशन निकालना है, तो हम क्या करेंगे, एक्सेलेरेशन को वाले टर्म को एक तरफ रखेंगे, दूसरे टर्म को दूसरी तरफ ले जाएँगे। इसको आप चाहें तो काट लीजिए, टू फाइव या टेन हो गया, तो ये हो गया ए बाई फाइव इस तरफ का, तो ए बाई फाइव हो गया। और ये बाकी चीज़ों को दूसरी तरफ ले जाएँगे तो माइनस हो जाएगा, इसको इधर ले आएँगे तो minus four hundred metre square per second square हो जाएगा। और ये आपका जो टेन था वो क्या था, मीटर था, तो यहाँ पर आप मीटर लिख सकते हैं, ए बाई फाइव मीटर। अब आप मीटर से स्क्वायर एक कैंसिल कर सकते हैं, तो देखिए क्या आ गया, ए बाई फाइव। अब चाहो तो फाइव को भी इधर ले जाओ, तो A is equal to minus four hundred metre per second square, और ये फाइव इस तरफ आ गए, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ जाएगा minus two thousand metre per second square. ये आपका एक्सेलरेशन हो गया। ठीक है, तो एक्सेलरेशन आपका ये आ गया। अब देखिए माइनस का आ रहा है और माइनस का ये शो कर रहा है कि वहाँ पर क्या लग रहा है, वहाँ पर रिटार्डेशन लग रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आपका रिटार्डेशन कितना आ गया, 2000 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर निकल कर आ गया। ठीक है, तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है six, a train moving with a velocity 20 metre per second, यानी इनिशियल वेलोसिटी जो उसकी ऑलरेडी है वो कितनी है, 20 metre per second. Brought to rest, यानी फाइनल वेलोसिटी हो जाती है जीरो, रेस्ट लगा, रेस्ट पे आ गई है। अप्लाइंग ब्रेक्स, ब्रेक लगाई गई है, इसका मतलब रिटार्डेशन हुआ होगा, पता नहीं, लेकिन वो इन फाइव सेकेंड, तो टाइम दिया हुआ है five second. Calculate the retardation, यानी रिटार्डेशन निकालना है। तो फिर से जो हमारे पास फॉर्मूले हैं उनको देखेंगे कौन कौन से फॉर्मूले हैं। V is equal to U plus A T वाला फॉर्मूला है, तो देखिए फाइनल वेलोसिटी गिवन है, ये गिवन है, इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, यस गिवन है, एक्सेलरेशन पूछा है, टाइम गिवन है, यस गिवन है, तो बस यही वाला फॉर्मूला ही लगा देंगे क्योंकि पहले ही फॉर्मूले में सब कुछ हमको गिवन है। तो v is equal to U plus A T लगा दिया, v तो हो गया जीरो, u हो गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, और एक्सेलरेशन हमको पता ही करना है, और टाइम हो गया आपका फाइव सेकेंड। तो देखिए एक्सेलरेशन वाले पोर्शन को एक तरफ रखते हैं, बाकी चीजों को दूसरी तरफ ले आते हैं। तो five A S, five A second है ना, फाइव, ये फाइव ए सेकेंड एक तरफ रखा और बाकी चीज़ों को उधर ले गए, तो minus twenty metre per second. तो ए इज इक्वल टू क्या आ गया, minus twenty metre per second upon five S, five second. तो फाइव से ट्वेंटी कैंसिल हो गया, फोर हो गया, तो माइनस के फोर, ये आपका मीटर पर सेकेंड था ही, और ये सेकेंड और था तो ये सेकेंड स्क्वायर बन जाएगा। तो इस तरह से आपका एक्सेलरेशन कितना आ गया, minus four metre per second square. Minus represent कर रहा है कि ये निगेटिव है क्योंकि वहां पर ब्रेक्स लग रही हैं। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, seventh. A train travels with a speed of 60 kilometre per hour, यानी यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है 60 kilometre per hour. From station A to station B, यानी स्टेशन ए से स्टेशन बी जाती है, then come back, फिर वापस भी आ जाती है with a speed of 80 kilometre per hour, यानी वापस आते समय जो उसकी स्पीड है वो है 80 किलोमीटर पर आवर। जाते समय जो इसकी स्पीड थी वो थी 60 किलोमीटर पर आवर। कह रहा एवरेज स्पीड बताइए, ठीक है बात। तो एवरेज स्पीड फर्स्ट, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, average speed is equal to होता है total displacement, total displacement upon, sorry speed है तो स्पीड में हम डिस्प्लेसमेंट नहीं लेंगे, हम डिस्टेंस लेंगे। डिस्प्लेसमेंट तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा क्योंकि जहां से वो चली थी वहीं पर वो वापस आ गई, तो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा जीरो। लेकिन हम बात कर रहे हैं स्पीड की, तो स्पीड में हम डिस्टेंस लेते हैं। तो एवरेज स्पीड का मतलब होगा total distance upon total time, ठीक है। अच्छा, एक फॉर्मूला एवरेज स्पीड का और होता है, वो क्या होता है एवरेज स्पीड का फॉर्मूला, वेलोसिटी एवरेज, वो होता है initial velocity plus final velocity upon two, जो हम फॉर्मूले में यूज करते हैं S is equal to average speed into time, यानी v plus u by two into time, इसमें भी यूज करते हैं। तो देखिए फिर यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी निकालने के दो फॉर्मूले देखिए आपके सामने आ रहे हैं। एक तो वेलोसिटी एवरेज का मतलब है initial velocity plus final velocity upon two, और एक एवरेज वेलोसिटी आपका ये एवरेज स्पीड का ये फॉर्मूला दिया हुआ है total distance upon total time. तो अब आपको एक वेलोसिटी ये दे रखी है 60 किलोमीटर पर आवर जाते समय, और आते समय की दे रखी है 80, तो क्या हम इस फॉर्मूले का यूज नहीं कर सकते?
तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर इस फॉर्मूले का यूज हम नहीं कर सकते, क्योंकि ये फॉर्मूला तभी अप्लाई होता है जब आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो और straight लाइन पर मोशन हो, डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही हो, तभी आप इस फॉर्मूले का यूज करते हैं। कब करते हैं? जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो और डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही हो, तभी आप इस फॉर्मूले का यूज करेंगे, जैसा कि पीछे केसेस में किया था, एक्सेलरेशन कांस्टेंट था। यहां पर हमारा एक्सेलरेशन दिया ही नहीं गया है, या यूं कहें कि जाते समय भी एक्सेलरेशन जीरो था और आते समय भी एक्सेलरेशन जीरो था, इसलिए इस फॉर्मूले का यूज नहीं करेंगे। तो जो सबसे बेसिक फॉर्मूला है वो एवरेज स्पीड बराबर total distance upon total time को करेंगे। अब डिस्टेंस तो हमको दी नहीं गई है, तो फिर क्या करें? तो हम सपोज करेंगे कि let distance between stations is between station is x या एस, कुछ भी मान लिया, एस मान लिया। तो यानी जाते समय उसने एस डिस्टेंस ट्रेवल करी और आते समय भी उसने एस डिस्टेंस ट्रेवल करी। तो जाते समय कितना टाइम लगा वो निकालें। So time taken to go from A to B, तो टाइम इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी एस और स्पीड कितनी है 60, ठीक है। तो ये आपके जाते समय का टाइम हो गया टी वन। अब वापस आते समय का टाइम सपोज टी टू है, तो आप फिर लिखेंगे time taken to come back from B to A, B to A, so T two is equal to क्या हो जाएगा, फिर से डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, तो डिस्टेंस तो उतनी ही रहेगी एस, वेलोसिटी इस बार कितनी है 80। तो टाइम आपका निकल गया जाने का आने का, तो टोटल टाइम कितना हो गया आपका, टोटल टाइम हो गया जाने और आने का सम कर दिया आपने, तो S upon sixty plus S upon eighty. अब आपको एवरेज स्पीड निकालनी है। एवरेज स्पीड का मतलब होता है total distance upon total time. तो टोटल डिस्टेंस क्या हो गई, जाने का एस और आने का एस अपॉन टोटल टाइम कितना हो गया T one plus T two, जो अभी आपने निकाला है। अब इसको पुट करेंगे, देखिए तो एस तो हमको पता नहीं है, लेकिन जब डिवाइड करेंगे तो एस और एस कैंसिल हो जाएगा और आपका एवरेज स्पीड निकल आएगा, ठीक है। तो अब हम इसको रब करके आगे करते हैं। आपने क्या लिख लिया यहाँ पर, जो टोटल टाइम आया है वो आ गया S upon sixty plus S upon eighty. अब हम एवरेज स्पीड को निकालेंगे, इसको रब कर रहे हैं। तो एवरेज स्पीड क्या हो गई, total distance Total distance upon total time. तो देखिए यहाँ पर डिस्टेंस नहीं दे रखी थी, लेकिन तब भी हमने जानबूझ के डिस्टेंस ली, क्योंकि उनको पता था कि जब हम एवरेज स्पीड निकालेंगे तो डिस्टेंस अपॉन टाइम करना होगा और टाइम निकालते समय भी आपकी डिस्टेंस आएगी। तो यदि हम डिस्टेंस मान भी लेते हैं तो वो भी आपकी वहाँ पर डिवीज़न होने पर कैंसिल हो जाएगी और कोई फ़र्क हमको नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से एवरेज वेलोसिटी का ये फॉर्मूला लगा दिया, टोटल डिस्टेंस जाने और आने का एस प्लस एस और टोटल टाइम जाने और आने का। तो ये तो हो गया टू एस। इसको सॉल्व करिए, देखिए क्या हो जाएगा, एट एट्टी और सिक्सटी का एवरेज हो जाएगा कुछ, तो क्या एवरेज होगा टू फोर्टी, ठीक है। एट्टी से डिवाइड करेंगे तो ये हो गया आपका S by eighty plus S by sixty, तो एवरेज हो गया टू फोर्टी। तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, एट्टी से टू फोर्टी डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एस। देखिए इधर हम इसको काट दे रहे हैं, इधर कर दे रहे हैं, तो ये हो गया two S S by eighty plus S by sixty. तो जरा इसको सॉल्व कर लें अलग से, S by eighty plus S by sixty को सॉल्व करें तो एलसीएम तो टू फोर्टी हो गया, एट्टी से डिवाइड किया तो थ्री आया, तो ऊपर हो गया थ्री एस, सिक्सटी से डिवाइड किया तो फोर आया, तो फोर से मल्टीप्लाई हुआ तो फोर एस, तो ये हो गया आपका seven S upon two forty. तो यहाँ पर हम लिख देंगे तो टू एस अपॉन, इसको सॉल्व किया तो ये आ गया seven S upon two forty. देखिए एस से एस कैंसिल हो गया जिसको हमने माना था, अब टू फोर्टी तो ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा two into two forty upon seven. अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो ये तो हो गया फोर एट्टी बाई सेवन, तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सिक्स बचा तो सिक्सटी हो गया, तो सेवन एट जा कितना हो गया फिफ्टी सिक्स और round about sixty eight point five kilometre per hour आपका आंसर हो गया किसका, वेलोसिटी एवरेज का। तो इस तरह से कई बार हमको कुछ चीजें एज्यूम करनी पड़ती हैं और वो बाद में जाके कैंसिल भी हो जाती हैं, जिसका ये आपका परफेक्ट एग्जाम्पल था। तो ये तो हो गई एवरेज स्पीड। अब बात करें एवरेज वेलोसिटी की। इसी सेम क्वेश्चन को यूज, इसी सेम फॉर्मूले को यूज करेंगे क्या कि वेलोसिटी, अभी तो स्पीड निकाली थी तो हम लोगों ने डिस्टेंस यूज किया था, अब हम निकालेंगे एवरेज वेलोसिटी। तो वेलोसिटी एवरेज में क्या हो जाएगा, वेलोसिटी एवरेज में सिर्फ इतना डिस्टेंस होगा, तो ऊपर क्या लिखेंगे, टोटल डिस्प्लेसमेंट लिखेंगे। अभी हम लोगों ने लिखा था डिस्टेंस, आप लिखेंगे total displacement upon टोटल टाइम तो देखिए टोटल टाइम तो इतना ही रहेगा जो आपने निकाला है ये। ये टोटल टाइम तो उतना ही रहेगा। लेकिन डिस्प्लेसमेंट की जब बात करेंगे तो एस जाने में लगा और एस वापस आने में तो वापस आने वाला एस निगेटिव हो जाएगा। और टोटल टाइम तो आपका वही रहेगा जो था, जो आप टाइम में तो कोई डायरेक्शन होती नहीं है तो टाइम तो वही रहेगा। लेकिन आपका नेट डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया, इसलिए पूरा आंसर भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो। यानी एवरेज वेलोसिटी आपकी ज़ीरो हो गई, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया, आप ए से चले थे बी पे और बी से वापस ए आ गए। तो यानी नेट डिस्प्लेसमेंट आपका ज़ीरो है, इसलिए आपकी एवरेज वेलोसिटी कितनी हो गई? ज़ीरो हो गई। ओके तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a train is moving with velocity 19 kilometre per hour तो इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है आपकी 90 kilometre per hour it is brought to stop यानी वेलोसिटी फाइनल क्या हो गई? Zero by applying the brakes which produce a retardation of 0.5 metre per second square. तो एक्सेलेरेशन दे रखा है 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर एक्सेलेरेशन दे रखा है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, जबकि वेलोसिटी दे रखी है किलोमीटर पर आवर में। तो तुरंत इसको हम चेंज कर लें। किलोमीटर पर आवर जब होती है तो हम उसमें क्या करते हैं, उसमें 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाती है। तो जब हम करेंगे तो एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड हो गई। तो ये तो आपकी इनसे वेलोसिटी हो गई। अब ये भी मीटर पर सेकंड में हो गई, एक्सेलेरेशन भी मीटर पर सेकंड स्क्वायर में। पूछ क्या रहा वेलोसिटी आफ्टर टेन सेकेंड, तो वेलोसिटी आफ्टर टेन सेकेंड पूछ रहा है तो टी टेन सेकेंड है। क्या पूछ रहा है? वेलोसिटी पूछ रहा है टाइम टी पर। तो फॉर्मूला क्या होता है वेलोसिटी का? V is equal to U plus A T. तो u कितना दिया हुआ है? 25 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है। अब प्लस है तो प्लस की जगह यहाँ माइनस लेंगे क्योंकि यहाँ पर रिटार्डेशन लग रहा है, ब्रेक लग रहा है। तो माइनस का 0.5 ये t हो गया और ये तो हो गया आपका एक्सेलेरेशन और t कितना दिया है आपको? 10 सेकेंड, तो ये 10 सेकेंड, तो 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और 10 सेकेंड। तो ये तो हो गया आपका 25 metre per second u minus 0.5 का मतलब होता है वन बाई टू और मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में स्क्वायर से सेकंड कैंसिल हो जाएगा तो केवल मीटर पर सेकंड बचेगा, तो into ten metre per second. Finally क्या आ गया ये 20 metre per second minus two से 10 कट जाएगा 5 पे, तो 5 मीटर पर सेकेंड, तो ये आ जाएगा आपका 15 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से आपका जो पहला आंसर आ रहा है 15 मीटर पर सेकेंड आ रहा है। ओके, तो लेकिन हाँ देखिए एक मिस्टेक हो गई, यहाँ पर 25 है तो ये भी आपका 25 होगा, और यहाँ भी ट्वेंटी फाइव होगा और फिर ये ट्वेंटी आ जाएगा। हम्म, ये कैसे यहाँ ट्वेंटी लिख गया, तो ये ट्वेंटी फाइव होगा, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फाइव है तो ये आपका ट्वेंटी फाइव रहेगा और यहाँ पे five, twenty five minus five, twenty metre per second आपका आंसर आ गया। तो फर्स्ट आंसर जो है आपका first part twenty metre per second हो गया। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं, the time taken by the train to come to rest. अब इनिशियल वेलोसिटी तो दे रखी है आपकी 90 किलोमीटर पर आवर, जिसको हमने कन्वर्ट कर लिया 25 मीटर पर सेकेंड में। फाइनल वेलोसिटी कह रहा है जीरो हो जाएगी, तो टाइम बताइए। तो एक्सेलरेशन तो ऑलरेडी दे रखा है, अब फिर से यही फॉर्मूला यूज कर लेंगे, v is equal to U plus A T का। अब फाइनल वेलोसिटी क्या हो रही है, जीरो हो रही है। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 25 मीटर पर सेकेंड। अब क्योंकि ये रिटार्डेशन है इसलिए प्लस की जगह माइनस लिखेंगे। एक्सेलरेशन कितना है, 0.5, तो 0.5 को तो वन बाई टू लिख सकते हैं, one by two metre per second square. और टाइम हमको यहाँ पर निकालना है, तो इस पोर्शन को अब इधर ले जाइए इस तरफ, तो ये माइनस का था, इधर जाएँगे तो प्लस का हो जाएगा। तो one by two metre per second square into T equal के इस तरफ क्या बचा आपका, 25 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए मीटर से मीटर कैंसिल हो गया, सेकेंड से स्क्वायर कैंसिल हो गया, यहाँ क्या बचा टी बाई टू सेकेंड, और इस तरफ क्या बचा आपका, ये बचा 25। तो टी इज इक्वल टू क्या हो गया, टू सेकेंड के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 25 इंटू टू सेकेंड, इसका मतलब 50 सेकेंड। तो इस तरह से आपका जो अब टाइम लगेगा पूरी वेलोसिटी को जीरो करने में, वो कितना लगेगा, 50 सेकेंड लगेगा। तो आज हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस किए, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टर्न पे कुछ और क्वेश्चन करेंगे और इसी के साथ ये हमारा सेकंड चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो एक टर्न और, और आपका सेकंड चैप्टर फिनिश। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट टर्म पे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।